कि सरकार चलाने के लिए बहुमत होता है लेकिन देश चलाने के लिए सहमती बहुत जरूरी होती है और इसलिए हमारा निरंतर प्रयास रहेगा कि हर किसी की सहमती के साथ हर किसी को साथ ले करके मा भारती की सेवा करे 140 करोर देशवाजों की आशा आकांच्छाओं को परिपूर्ण करे हम सब को साथ ले करके चलना चाहते हैं सब को साथ ले करके सम्विधान की मर्यादाओं का पालन करते हुए मेनें को गती देना चाहते हैं कि अठारवी लोगसभा में हमारे लिए खुशी के बात है कि युवास सामसदों की संग्षा अच्छी है और हम जब अठारा की बात करते हैं तो भारत की परंपराओं को जो जानते हैं भारत की सांसुर्तिक विरासत से जो परिचीद है उनको पता है कि हमारे यहां अठारा अंक का बहुत सात्विक मुल्य है गीता के भी अठारा अध्याय है कर्म कर्तव्या और करुणा का संदेश हमें वहां से मिलता है हमारे हां पुराणों और उपपुराणों की संख्या भी अठारा है अठारा का मुलांक नव है और नव पुर्णता की गारंटी देता है नव पुर्णता का प्रतीक अंक है अठारा वर्ष की आयू में हमारे यहां मतादिकार मिलता है अठारवी लोगसभा भारत के अमरितकाल की इस लोगसभा का गठान वो भी एक सुपसंकेत है साथ्यों आज हम 24 जून को मिल रहे हैं कल 25 जून है जो लोग इस देश के संविधान की गरीमा से समर्पीत है जो लोग भारत की लोकतांत्री परमपराओं पे निश्टा रखते हैं उनके लिए 25 जून न भुलने वाला दिवस है कल 25 जून को भारत के लोकतंत्र पर जो काला धब्बा लगा था उसके 50 वर्ष हो रहे हैं भारत की नई पीड़ी इस बात को कभी नहीं भुलेगी कि भारत के समिधान को पूरी तरह नकार दिया गया था समिधान के लीरे लीरा उड़ा दिये गए थे देश को जेल खाना बना दिया गया था लोकतंत्र को पूरी तरह दबोच दिया गया था एमर्जन्जी के ये पचाथ साल इस संकल्प के हैं कि हम गवरों के साथ हमारे समिधान की रक्षा करते उए भारत के लोकतंत्र लोकतंत्रिक परंपराओं की रक्षा करते हुए कि देश्वासी संकल्प लेंगे कि भारत में फिर कभी कोई ऐसी हिम्मत नहीं करेगा कि जो 50 साल पहले की गई थी और लोग तंत्र पे काला धब्बा लगा दिया गया था हम संकल्प करेंगे जिवन का लोग तंत्र का हम संकल्प करेंगे भारत के समिधान की निर्विस दिशागे अनुसार जन सामान्यकी के सपनों को पूरा करना साथियों देश की जनता ने हमें तीसरी बार मोका दिया है यह बहुती महान विजय है बहुती बब्ब्ब विजय है और तब हमारा दाईत्व भी तीन गुना बढ़ जाता है और इसलिए मैं आज देश वाच्यों को भी स्वाद दिलाता हूं कि आपने हमें जो तीसरी बार मोका दिया है दो बार सरकार कलाने का अनुभव हमारे साथ जुड़ा है मैं देश वाच्यों का अज विश्वाद दिलाता हूं कि हमारे तीसरे कारकाल में हम पहले से तीन गुना जादा मेहनत करेंगे हम परणामों को भी तीन गुना लाकर के रहेंगे और इस संकल्प के साथ हम इस नए कारेभाल को देखर के आगे चल रहें हैं माने सभी सांसदों से देश को बहुत सी अपेक्षाएं हैं मैं सभी सांसदों से आगर करूंगा कि जनहीत के लिए लोग सेवा के लिए हम इस अवसर का उप्योग करें और हर संभव हम जनहीत में कदम उठाएं देश की जनता विपख्ष से अच्छे कदमों की अपेक्षा रखती है अब तक जो निराशा मिली हैं शायद इस अठारवी लोग सभा में विपख्ष देश के सामान नागरीकों की विपख्ष के नाते उनकी भुमिका की अपेक्षा करता है लोग तंत्र की गरिमा को बनाए रखने की अपेक्षा करता है मैं आशा करता हूं कि विपख्ष उसमें खरा उतरेगा कि साथियों कि सवधन में सामान ने मानवी की अपेक्षा रहती है कि डिबेट की कि डिजिलेंस की कि लोगों को अपेक्षा नहीं है कि नखरे होते रहें ड्रामा होते रहें कि डिस्ट्रबंस होता रहें लोग सब्स्टंस चाहते हैं स्लोगन नहीं चाहते हैं कि डेश को एक अच्छे विपख्ष की आवश्यक्ता है जिम्मेबार विपख्ष की आवश्यक्ता है और मुझे पक्ता विश्वाद है कि इस अठारवी लोग सभा में हमारे जो सामसद जीत करके आये हैं वो सामान ने मानवी की इन अपेक्षाओं को पूर्ण करने का प्रयास करेंगे साथियों विश्षिद भारत के हमारे संकल्प को पूरा करने के लिए हम सबका दाईत्व है हम मिल करके उस दाईत्व को निभाएंगे जनता का विश्वास हम और मजबूत करेंगे पचीश करो नागरिकों का गरीबी से भार निकलना एक नया विश्वास पैदा करता है कि हम भारत को गरीबी से मुक्त करने में बहुत जल्द सभलता प्राप्त कर सकते हैं और यह मानव जात की बहुत बड़ी सेवा होगी है हमारे देश के लोग एक सो चलीस करो नागरिक परिश्व करने में कोई कमी नहीं रखते हैं हम उनको जादा से जादा आउसर जुटाएं इसी एक कलपना और हमारा यह सदन वो एक संकल्प का सदन बने हैं हमारी अठारव लोग सभा संकल्पों से भरी हुई हो ताकि सामान ने मानवी के सप्न साकार हो कि साथियों मैं फिर एक बार कि विशेश करके नए सांसदों को बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं कि सभी सांसदों का अभिनंदन करता हूं और अनेक अनेक अपेक्षाओं के साथ कि आईए हम सब मिल करके कि देश की जंता ने जो नया दाईत्व दिया है उसको बखुभी निभाएं समर्पन भाव से निभाएं